भारतिय संस्कृति में यज्य, योग एवं आयूर्वेज जैसी अमूल ने विद्याएं हैं, जिसका मूल है वेज, इतिहाज की ओर द्रिश्टी डालें, तो भगवान राम, भगवान कृष्ण से लेकर राजा महराजाओं, ग्रामवासियों वो अरन्यवासी रिशियों की कुटियों तक नित्य वन्यमेतिक यद्यों का प्रचलन देखने को मिलता है। पुना का एक केस आया कि साथ मेने में गर्व के अंदर बच्चा एक तम निश्क्री हो गया था। सुष छोटा हो गया था फूरा और डॉक्टर ने बोला कि अब तो अबर्शन करना पड़ेगा इसका। वहां से फोन आया तो हमने डॉक्टर तारा सिंग जी जो आपके बीच में है यहां पर उनसे बात की तो उनने बोला कि उनको यग्य कराओं लेखा माताजी के मात्यम से दोमवली से उनसे बात हुई तो नीचे यक्य के हवंड कुंड के नीचे उसमें ड्राइफूट का लेवल बिचाया गया सभी तरे के ड्राइफूट उसमें लगाए गये और फिर यक्य चालू किया देखिए दो महीना यक्य करने से वह बच्च को जनम दिया मेरी माताजी आज 84 यर्ज की है दीन बार पैरलिसिस हो गया हमने तीनों बार उसको ठीक कर लिया आज वह अपने प्योरों पे चलकर जाते हैं रोज यग हमारे साथ में सोफे बेटके सब सुनती हैं उनको पूरा यग याद है लेकिन एक भी परवार का मेंबर जब से हम आज पांच साल साल से यग कर रहे हैं हमारा एक भी फैमली मेंबर आज ऑस्परलाइज नहीं है दोक्टर की मेडिसिन नहीं ले रहा है और ज्यादा से ज्यादा अभी हम योग और यग को ही बढ़ाते चले जा रहे हैं ओम विश्वानि देव सवितर्दुरितानि परासुव यद्भध्रम तन्न आसुव सर्वरक्षक परम्पिता परमात्मा को करतजिता पुर्वक प्रणाम करते हुए नमन करते हुए वदन करते हुए आज हम हमारे रिश्यों के द्वारा प्रदत जो पावनी परम्परा याजिक परम्परा उसके विशे में जानेंगे हमारे निती सास्त्र और स्मिर्टी सास्त्रों ने हमारे जो धर्मग्रंध है उन्होंने जो एक मानव का संपून लिकास और एक सामन्य जीवन की स्थिति से एक उच्च चेटना से युक्त जीवन जीने की जो स्थिति है वहां तक पहुँचने के लिए अर्थात अब भ्युदय और निश्रेस ये जीवन में सिधी जीवन में पूरुसार्थ चतुष्टई की सिधी धर्म अर्थ काम और मोक्ष यह जो पूरुसार्थ चतुष्टई हैं उसकी सिधी के लिए सोला संसकार पंच महायज्यों की पाउणी परंपरा हमें प्रदान की हैं इसमें जो पंच महायज्यों की पाउनी परंपरा हैं वह विशेष रूप से हमारे जीवन को पोशित, पल्लवित और आगे बढ़ाने वाली होती है निरियज्यम, पित्रियज्यम, देवयज्यम यह जो हमारे सास्तुर में मोनुस्वनिति आदे ग्रंथों में बताया पंच महायज्य, पहला है ब्रह्मयज्य, दूसरा है देवयज्य, अतिथीयज्य, बलिवेश्वदेवयज्य, पित्रियज्य यह पांच महायज्य कहे जाते हैं, यज्य नहीं महायज्य कहे और यह पांचो प्रतिदीन पालनिय होते हैं प्रतिदीन हमें उसका पालन करना होता है प्रतिदीन इन पंच महायज्यों को हमें करना होता है यदि हम अपने जीवन में सूख, सांती, सम्रिधी के साथ पुरुसार्फ चतुष्टई को हम अपने जीवन में सिद्ध करना चाहते हैं यह पंच महायज्यों में सबसे पहला यज्य होता है ब्रह्मयज्य ब्रह्मयज्य अर्थात परंपिता परमात्मा की सन्निध्य में रहना परंपिता परमात्मा का ध्यान करना भजन करना, सत्संग करना, स्वाध्याई करना वेद और वेदादी जो मोक से सास्त्र है उसका अध्यन करना, अध्यापन करना इस सारी कि सारी चीजे आत्म मंथन परियंत की यह ब्रह्म यज्य कह जाते हैं प्रतिदिन भोर में और साइनकाली संधिया के समय में हम ब्रह्मय यज्य करते हैं, संध्या करते हैं, वेद मंत्रों का उच्छारान करते हुए परम्पिता परमात्मा के इश्वर की महिमा को गाते हुए वेद मंत्रों के माध्यम से और अपने मन का आकलन या अवलोकन करते हुए दूरगुणों और दोशों का हम त्याग करते हैं सदगुणों और सदभाव को प्राप्त करने के लिए प्रभू से हम प्रार्थना करते हैं यह होता है ब्रह्मयज्य उसके बाद होता है देवयज्य अर्थात अगनी होत्र होम हवन जिसको हम कहते हैं यह विश्रीश रूप से इस प्रकृति के पोशण के लिए, चित्ति की सुद्धी के लिए और भी इसके बहुत सारे प्रियोजन हैं, देव यज्य के स्वामी दयानन सरस्वती जी कहते हैं, यज्य द्वारा वायू एवं विष्टी जल्व की सुद्धी होकर विष्टी द्वारा संसार को सुख प्राप्त होना अर्थात, खान, पान, आहार, वीहार से लेकर के स्वांस, स्पर्ष, आदि के माध्यों से उस यज्य उर्जाओं से हम अपलावित होते हैं और अंत्तो गतवा, मनुश्य धर्म, अर्थ, काम और मोक्स की सिद्धी को प्राप्त करता हैं, अतह इसको देव यज्य कहते हैं और यह सभी को पालनी होता है, इस प्रकार से सत्यार्थ प्रकास के चतुर्थ समूलास में प्रकास डालते हैं कि मनुश्य का जो पूरुसार्थ चतुर्ष्टे हैं, उसकी जो सिद्धी है वह इस यज्य हवन अग्निहोत्र के माध्यम से बताए आयर्वेद में कहां धर्म अर्थ काम और मौक्ष की सिद्धी के लिए अरोग या मूल है उत्तम है रोग आकर के उस स्रेयस का जीवन को नश्ट कर देते हैं और स्वामी दयानन सरस्वती जी कहते हैं कि यज्य इस पूरुसार्थ चतुष्टई को सिद्ध करने का एक बहुत बड़ा माध्यम है एक स्रेश्ट माध्यम है सरल, सस्ता और अचुक साधन है जैसे कहां कि धर्म अर्थ काम मौक्ष नम आरोग या मूल है उत्तम है और स्वामी दयानन सरस्वती जी कहते हैं आरोग्य के सिद्धी यज्य के माध्यम से हमें होती है आरोग्य माध्यम स्वास्थ स्वास्थ किसको कहते हैं समदोसा, समागनिष्च, समधातू लगरिया प्रसनातमें अंद्रियमन, स्वस्थ त्यविद यदे समदोसा, सम के दोसजिसके वात, पीत और कप समदोसा, समागनिष्च, जठ्षाग्नि से लेकर के सपत धात्वाई पँच प्राण हाग्नि सारी अगनिया समधोसा समधातु मलक्रिया सम है धातुे अर्थात रस रक्त मास मेद मज़ा अस्ति आदी के अही हमारी धातु मल ख्रिया और मल क्रिया ये नाखून पसीन रोंए बाल मलमुतर जिसको हम कहते बल inhib से लिग कि असारे मल है अमारे श्रीक के अलग अलग सारे मल है सम जिसके और क्रिया हमारे शरीश होने वाले जो क्रिया है वह भी सम है जिसके और इतना ही नहीं प्रसन आत्म इंद्रिया मन स्वस्थत्य बिदियते प्रसन है आत्म इंद्रिया और मन जिसका प्रसन है आत्म इंद्रिया और मन जिसका वो व्यक्ति स्वस्थ है और उस स्वास्थ को प्राप्त करने का सर्वतम कोई सादन है इस संसार का तो उसको कहा यज्य हवन अगनिहोत्र बहुत सारे विद्वान लोग अलग-अलग रूप में वेद मंत्रों की व्याख्या करते हुए विशेश रूप से बताते हैं कि यज्य सारवजनिक सुख का सर्वतम सादन है यज्य को करने से वायू मंडल शुद्ध होता है पवित्र होता है सुगदित होता है रोग निवारक बनता है मेडिकेटेड बनता है जीवनिय सक्ति का उसमें संचार होता है उस वायू मंडल में रहने से हमारा तन, मन, प्राण, परियावन, सब कुछ संतुलित होता है। कहिने का अभिप्राई हैं, हम अन्यक क्रियाए करते हैं, तो हमारे व्यक्तिगत जीवन के साथ केवल मातर जूड़ी रहती है। लेकिन यज्य एक ऐसा साधन है हमारे व्यक्तिकत जीवन के साथ, साथ हमारे सामाजिक जीवन के साथ और प्रक्रति के साथ भी जूड़ा हुआ पहलू है। अर्थाथ यज्य को करने से हमें भी लाग होता है। यज्य को करने से हमारे परीजन या हमारे आसपास में रहने वाले लोगों को भी लाव होता है लेकिन इससे अतिरिक पेड़, पोदे, पसु, पक्सी, कीड़, पतंग से लेकर जड़, चेतन, चरा, चर जगत में भी सत्व का आधान होता है इसी यज्य के मादयम से, हवन के मादयम से, अगनी होतर के मादयम से, यह कोई छोपी बात नहीं है यह यज्य के साथ जूड़ी हुई बहुत ही महत्पपोण और विशेश तथ्यात्मग बाद है इसलिए हमारे रिशिमुनियों ने इस यज्य को विशेश रूप से करने के लिए कहा है और पंच महायज्यों के अंतर, महायज्य माने प्रती दिन जो पालनी है, करने योग्य है, करना ही चाहिए, उसके अंतर गत गीना और यह तो स्वामी दयानन सरस्वती जी का मैंने बता कि पुरुसार चत्युष्टे की सिद्धी के लिए भी उन्होंने बताए, वायू का, सोधन का सबसे बड़ा उत्तम साधन और सारवजनिक स्वास्थ का सबसे बड़ा उपाए, इसी यज्य को बताए उसी परकर हम स्रिमत भगवत गीता में देखे तो भगवान सिक्रिष्ण जी यज्य सिष्टामरित बुजोयांति ब्रह्म सनातनम नायम लोको यज्य से कुतोन्य कुरुसत्तम जो यज्य शेश अन्न का पान करता है सनातन ब्रह्म को प्राप्त कर लेता है नायम लोको यज्य से कुतोन ये कुर्शन और जो यज्य नहीं करता है यज्य नहीं करता है हवन नहीं करता है अगनिहोत्र नहीं करता है इसके लिए तो यहलोग भी सुक्र नहीं होता है, पर लोग की बात ही छोड़ दीजा और उसे उल्टा जो यज्य करता है उसके लिए यहलोग तो सुक्र होता ही होता है यहलोग भी सुद्र जाता है और तीसरे अधिय में ओर कहा यज्य सिष्टा सिनासंतों मुच्चंते सर्वकलविशे भुज्यंते तू त्वघंपापा ये पचंती आत्वकारणा यज्य सिष्टा सिनासंतों मुच्चंते सर्वकलविशे सभी प्रकार के क्लेश, पाप, दूख, कष्ट, दूरितों से वो मुक्त हो जाता है यज्य सिष्टा अम्रित भुजो जैसे कहा, ऐसे यज्य सिष्टा सिनासंतो, मुच्चंते सर्वकिल, सभी क्लेसों से पापों से मुक्त हो जाता है, और भुज्यन्ते तु त्वगं पापा, ये पचंतियात्म कारणात, और बीना यज्यन का जो भोजन करता है, वो अन्न को नहीं, अपितु पाप को खा रहा है, वो पापी है, वो पाप का भोग कर रहा है, पापी है और पाप का भोग कर रहा है, बुज्यन्ते तु त्वगं पापा, ये पचंतियात्म कारणात, कहने का अभी प्राये, कि भगवान से कृष्ण जी ने भी इस यज्य को मानव बड़न के लिए अनीवार्य रूप से और अवश्य मेव करने कर्म के रूप में बताया है और कभी नहीं त्यागना चाहिए अठार वे अधियाई में जाकर के फिर से कहते है यज्यदान और तपह कर्म को कभी भी नहीं छोड़ना चाहिए मनिश्यदान और तपह कर्म को कभी भी नहीं छोड़ना चाहिए मनिश्यदान और तपह कर्म मनिश्यों को भी पावन करने वाला होता है जो मनिश्य है उच्च चैतना से युक्त जीवन जीने वाला है उसको भी पावन करने वाला होता है तो हम सामान्य जजन हैं उसकी तो बात ही छोड़ी है इसलिए भगवान सी कृष्ण जी ने भी इस यज्य को इस हवन को इस अगनिहोतर को बहुत ही महत्वपूर्ण और विशिष थानप्रदान किया है और प्रती दिन हमें करना चाहिए और भोजन से पूर्व यजन यहां हमारी प्राचीन काल की जो परंपरा है उसमें अक्षन चला आ रहा है आज हम भगोन माद के कारण आज हम अपनी इस संस्कृती को पावनी संस्कृती को हम छोड़ रहे हैं उससे अलग हो रहे हैं उसको दूर कर रहे हैं यहां हम एक बहुत बड़ी भूल बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं संस्कृती मानो समाज की जड़ होती है जिसे पेड़ की जड़ होती है पेड़ अपनी जड़ को छोड़ देता है तो समुल नष्ट हो जाता है सूख जाता है, अपने अस्तित्व को खो बेड़ता है, ऐसे ही मानो समाज जब अपनी संस्कृति को छोड़ देता है, अपनी जड़ को छोड़ देता है, तो समुल नश्ट हो जाता है, सूख जाता है, दुखीत हो जाता है, और आज हम समाज की सिधी को देख सकते हैं, जैसे जेसे हम पाश्चाथ्य संस्कृति की ओर आगे बढ़ रहे हैं आज हमने प्रकृति का इतना अंधा धूंद दोहन किया है आज यह प्रकृति बहुत ही बड़ी मात्रा में प्रदूशित हो चुकी है वाईू इतना जैहिरिला हो गया है कि जो वायू हमें जीवन देता था आज वही एक साल में WHO के आँख़ों को देखे थे एक प्रती साल सतर लाग से अधिक लोग इसी वायू में स्वांस लेकर के मोद के गाट उतर जाते यह हमने क्या कर दिया हम अपनी जड़ को छोड़ चुके हैं हमने अपनी जड़ को छोड़ दिया अपने मूल को छोड़ दिया अपनी संस्कृति को हमने छोड़ दिया इसलिए इस सारे परिणाम हमें देखने को मिलती है तो हमें अपनी संस्कृति को देखना है हमें अपनी संस्कृति को अपनाना है हमें यज्य को अपनाना है, हवन को अपनाना, अगनिहोतर को अपनाना है, जब हम अपनी संस्कृति के स्था जोड़ेंगे, तो यही परियावरण, पोशित होगा, सुद्ध होगा, पवित्र होगा, सुगंदित होगा, जीवन देने वाला होगा, जीवन लेने वाला नहीं, तो यह जो कारिय हैं वह सिद्ध होता है इसी यजन से, यही हवन से, यही अग्निहुतर से, इसलिए हमारे सास्तर कारों ने, चाहिए वो भगवान से कृष्णजी हो स्वामी, धायनन, सरस्वती हो या अन्या भी जो हमारे महा पूरुष हुए है, या हमारे प्राचीन सास्तर मनु स्मृति में भगवान मनु कहते हैं इन पंच महायज्यों को तो हमें प्रती दिन करना ही करना चाहिए और जिस दिन छूट जाये तो उसका प्राइस चित का भी विदान कर दिया और यहां तक कहा कि जो बीना यजन का भोजन करता है वो ससन अभी भरना मस्ति अर्थात वो व्यक्ति इस धर्ती पर स्वास लेता हुआ जीता हुआ भी मृत देह के समान है अर्धात वो जीता हुआ भी वो जी नहीं रहा है स्वास लेता हुआ भी वो स्वास नहीं ले रहा है उसके जीवन में कोई सार नहीं है उसका जीवन वेकार है इस परकार से मतलब कहिने का अभिप्रा है कि इतने कठोर सब्दों में सास्तरकारों ने कहा है कि हम कल्पना भी नहीं कर सकते हैं आचारे चानक के जी ने भी इसी प्रकार से चानक के निती में कहा वेद धनी वीवर्जितानी स्वाहा स्वधा कार वीवर्जितानी स्मसान तुल्यानी ग्रिहानी तानी जिस घर में वेद की धनी गुंजाय मान नहीं होती है रचानग की दिगत है। के घर को बता रहे हैं और भगवान सिक्रिष्ण जी बिना यजन का भोजन पाप गिना रहे हैं इसी प्रकार से आचारी संक्राचारी जी इसी अगनी होतरों को देईनिक यजी यागादी को जो व्यक्ति करता है तो उससे क्या होता है तो कहते हैं कि जैसे कहते हैं जैसे हमारे पांस कोई तांबे का पातर है और उस तांबे के पातर को हम प्रियोक करें या ना करें लेकिन धीरे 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 ऊकलम से युक्त हो जाता है और यदि उसको प्रती दिन हम मांचते रहे, दोते रहे, उसको सच करते रहे, तो धीरे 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 वह पात्र चमकता हुआ, कहिने का अभिप्राय है, कि यदि हम प्रती दिन उस पात्र को मांचते तो हमेसा चमकता हुआ रहेगा और यदि उसको हम नहीं मांचते चाहिए हम प्रियोग करें ना करें, ऋ कलमसु से युग्थ हो जाता है। ऐसे ही आचायरी, संकुनाचायरी जी कहते है ति दईनिक अग्णी होतर आधी कर्मों जो व्यक्ति प्रती दिन करता है। उसका चित्न हमेशा निर्मल रहता है, सुध्य रहता है, पवित्र रहता है। प्रती दिन मांजने पर तोने पर पवित्र रेता है, सुगंदित रेता है, सच है और उसे जश्ट विपरित जब पात्र को नहीं दोते हैं ऐसे ही जो व्यक्ति परती निज़िया आगा दे नहीं करता है। शिक्त कलुषित हो जाता है, कलमस से युक्त हो जाता है, असुद्ध हो जाता है, ये कई सारे सास्त्र प्रमान, रिश्यों के, महर्शियों के वाक्य, और इस सारी चीजे मिल करके हमें एक ही प्रेड़ना दे रही है, यदि हम अपने जीवन में उन्नती चाहते हैं, नाम और मोक्ष, जो पुरुषार चतूष्टे है, उसकी सिद्ध इसी यज्ये से होती है, उसको हमापना है, स्रीमेद भगवद गीता में जी सिद्धा, यज्य शिष्टा अमृत भुजो यांती ब्रह्म से नातन, यज्य शेष्का पान करना, सनातन ब्रह्म को अपराप्त कर लेता है, नायम लोग को यज्य से, कुतोनिय सुरुष सत्ता माद जो यज्य नहीं कहता है, यह लोग भी उसके लिए सुप करने होता है, पर लोग की तो बाद चोड़ेती है, इसी प्रकार, यज्य सिष्टा, सिनासर्थ, मुच्चंते सर्व के लिए, सभी क्लेसों से प आला मातरम परी उपास थे, एवं सर्वानी भुदानी अगनी उतरम उपास थे, जैसे भूख से पिडित बालक क्षुधा से पिडित बालक अपनी मा को पुकारता है, और निश्चिंत होता है जब अपनी मा को पुकारता है, अपनी मा के पांच जाता है, तो अब उनकी पूरा विष्वास होता है, और होता भी एसा ही है, वैसे ही एवं सर्वाने भुताने, ऐसे ही सारे भूत, अर्था सारे मनुषगन, सारे जीवगर्ण, अगनी होत्रम उपास्ते, अगनी होत्र की उपास्ता करते थे, यजी की उपास्ता करते थे, हवन करते थे, अगनी होत्र हम भी अपनी मनो कामनाओं को, अपनी इच्छाओं को, अपनी आवश्यक्ताओं को यदि हम पूर्ण करना चाहते हैं, तो यही अगनी होत्र की शरण में आए, यज्य करें, हवन करें, अगनी होत्र करें, कहिने का अभिप्राय हैं, इन सारे सास्त्रों में जो विधान हैं, य यह सारा का सारा मिल करके हमें एक ही प्रेणा दे रहा है कि हम अपने जीवन में यदि अगनी होतर को धार्ण करते हैं तो multiple कई सारे अलग अलग लाभों को हम विशेश रुप से प्राप्त कर सकते हैं और उन लाभों को प्राप्त करने के लिए हमारे पास एक ही चीज़ है वह कर्म को अपनाने से और यज्य जीवन जीने से निश्चित रुप से हमारे जीवन में सूग, सांती, समरिदी, सदभावना, अच्छाईया और जो चीज़ हमारे जीवन को उन्नत करने वाले तो सारी चीज़ों के हमें निश्चित रुप से प्राप्ती होती हैं इसलिए कहा सास्तों के अंदर जो यज्य को, जिस हवन को जिस अगने होतर को हम करते हैं वह हमारी मनों वांचित इच्छाओं को पूर्ण करने वाला होता है वह यज्य हमें उनती की ओर ले जाने वाला होता है वह यज्य हमें पुन्यों से भरने वाला होता है वह यज्य हमारी प्रकृति को पोशित करने वाला होता है, हमारी प्रकृति को सुन्दर बनाने वाला होता है, हमारी प्रकृति उससे स्वस्त होती है, इतना ही नहीं, पूर भी बहुत सारे इस यज्य के हवन के अगने होतरों के देव यज्य के लाव होते हैं, हम आज पंच म जिनको दमा अस्तमा रहता है ऐसे कई पेशेंट हमारे पास में है जब कि अस्तमा और दमा वाला जो पेशेंट है वह अगरबती और दुएं से भागता है वो सेन नहीं कर पाता है उसे तकलिफ होने लगते हैं सांस फोलने लगते हैं लेकिन यक्य के दुएं से यक्य करने तक सुरुवास से लेकर एंड तक उन्होंने पूरा यक्य करते हैं और आज वो कम 85% उनके पंब चूट गए जो दमा स्तमा की जो उनके पंब थे वो भी चूट गए यक्य करने से और वो निमित रूप से अपने घूट गाए निए जब जलेगा दूआ होगा तब आपको में तकलिफ होने लगे तब आप अंदर चले जाना है जब तक तो बैठो अभी तो हमने कुछ भी जलाया ने जब जलेगा दूआ होगा तब आपको में तो इसा हो एटाभात कि लो कोई बाती में हम तकलिफ हो रहे एक रागे तो आप अंदर चले जाना तो हम ने एकड अन्दर चले गादो किया यह कि छालू करने के बात उसके ही जासे हमने घी की उसमें आउथी चलो की और वो व्टि पूरा यंग कि समय तक बैठा रहा और पूरा लाव उसे मिला तो दमास्तवा वाले पेशन्ट को तो मैं बोलूँगा कि उसे नीमित रूप से यगिए करना चाहिए यज्य भारती संस्कति का मूल है तो आईए हम संकल्प लें संसार की स्रेष्ट तम कर्म यज्य को अपनाएं पिंड और अम्हांड में संतुलन कायम करने वाले यज्य को अपने जीवन का अभिन अंग बनाएं एवं प्रकृती मा की प्रति अपने रिनों को अदा करें विश्व स्वास्ति का एक नारा यज्य से होगा जग उजियारा भारती संस्कति की अमुल्य विरासत यज्य की महिमा को जानने है तू वैदिक चैनल पर प्रति दिन प्राता एवं सायन साले 11 बजे यज्य महिमा कारिटरम से जुड़ें विशेश जानकारी है तू संपर्थ करें